अगर आप शॉर्ट वीडियो को देखते हो, तो आपने भी इस तरह की बहुत सारी वीडियो देखी होगी। अब कुछ लोग बोलेंगे कि इस नीच में पहले से बहुत सारे चैनल हैं, तो मैं उन्हें बता देता हूँ कि मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूँ, बलकि इसके अपग्रेडेड वर्जन की, जिसमें स्टोरी एक्सप्लेइन और कॉमेडी दोनों को मिलेगी। आपको तो पता ही होगा कि फणी वीडियो लोगों को कितने पसंद आ रहे हैं, पहले आप इस रिव्यू को देखो, बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं, तो इस तरह के चैनल बनाने के लिए सबसे पहले हमको वीडियो चाहिए, तरके इस सीक्रेट आप को ओपन करेंगे, इस एप का नाम क्वैशू है, जो प्ले स्टोर पर उपलब्ध नहीं है, तो इसे गूगल से डाउनलोड करके ओपन करेंगे, कौपी करके सबसे पहले आपको आजाना है प्ले स्टोर में, इस एप्लिकेशन को इंस्टॉल करके ओपन करें और लिंक को पेस् नहीं ही देर में वीडियो पर क्लिक करके यहां पर क्लिक करके सेव कर लें। स्क्रिप्ट के लिए Riverside website में आकर वीडियो को अपलोड कर दो। और language को Chinese कर देना अपलोड होने के बाद ट्रांसक्राइब होना शुरू हो जाएगा। इसे कॉपी करके नोट पैड में पेस्ट करके इसे अच्छे से एडिट कर दें और जहां जहां फणी साउंड एफेक्ट या मीम लगाना हो उसे पढ़कर देख लें कि मीम कहां लगाना है। और अब हम बढ़ते हैं तीसरे स्टेप की तरफ। अब हमको चाहिए एक वोईस ओवर। वोईस ओवर करने के लिए 11 लाब्स का यूज करेंगे। तो चलो सबसे पहले हम 11 लाब्स को ओपन कर देते हैं। तो कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा। आप कैरेक्टर को आर्नल्ड करके स्क्रिप्ट पेस्ट करके वोईस जनरेट कर लें। वोईस मॉनिटाइज करने के लिए इसे एडिट करना बहुत ज़रूरी है। वोईस एडिटिंग के लिए गोल्ड वेव आप और लेक्सिस आडियो एडिटर का यूज करेंगे। गोल्ड वेव आप को ओपन करके इंपोर्ट पर क्लिक करके ओंडियो को इंपोर्ट कर दें और मैं जो सेटिंग कर रहा हूं उसे फॉलो करते जाना। एन्हांस करने के लिए अडोबी पॉड़कास्ट वेबसाइट में आकर ओंडियो अपलोड करें। यह कुछ ही समय में एन्हांस हो जाएगी। इसे डाउनलोड करके लेक्सिस आडियो एडिटर को ओपन करें। और जैसे मैं कर रहा हूं वैसे ही एडिट करना है। एडिट करने के बाद चलते हैं। नेक्स्ट स्टेप की और जो है वीडियो एडिटिंग। इन शॉट को ओपन करके वीडियो ला लिया हूं और वीडियो के ओंडियो को जीरो करके ओंडियो को लाकर साउंड इफेक्ट और मीम को वीडियो के हिसाब से सेट कर लेता हूं। झाल झाल ये छोटू राइडर गाड़ी लेकर जा रहा था ये सब देख भेडिया ने कहा और चल दिया और रास्ते में गाड़ी में घुज गया और छोटू ने गाड़ी को ड्रिफ्ट किया और खराब रोड में खुदा दिया तब वह घर के अंदर गया और दूसरी मंजिल पर खिड़की से कूद कर भाग गया और भेडिया बेडिया